आप सबका Shiksha Drishti channel में हार्दिक स्वागत है। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण शीर्षक पर चर्चा करने वाले हैं। संस्कृत साहित्य के महाकवि कालिदास, इनका परिचय और इनकी रचनाओं के विषय में हम लोग अध्ययन करेंगे। महाकवि कालिदास संस्कृत साहित्य के दीपशिखा हैं। कवि कुल गुरु सरस्वती के वरद पुत्र के रूप में भी हम सब जानते हैं। कालिदास बंगाल प्रदेश, अयोध्या, उज्जैन, काशी इत्यादि जगहों के माने जाते हैं, लेकिन उज्जैन, उज्जैनी जिसको हम जानते हैं, वह प्रसिद्ध स्थान कालिदास का जन्म स्थान माना जाता है। सर्वाधिक विद्वान कालिदास को इसी उज्जैनी का मानते हैं, क्योंकि उज्जैन के विषय में कालिदास के रचनाएं जिसमें मेघदूत, इससे सबसे ज़्यादा जानकारी हमको प्राप्त होती है। कालिदास विक्रम संवत के प्रवर्तक विक्रमादित्य के काल, जिसका समय ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी माना जाता है, इनके समकालीन थे। आश्रयदाता कालिदास के विक्रमादित्य ही थे। कालिदास को कवि कुल गुरु, दीपशिखा, सरस्वती के वरद पुत्र आदि कहा जाता है। इनकी जो कृतियां हैं उसके विषय में प्रश्न बनता है। कालिदास की प्रथम कृति जो मानी जाती है वह है ऋतुसंहारम। ऋतुसंहारम कालिदास की प्रथम कृति और प्रथम महाकाव्य के रूप में कुमार संभव माना जाता है। प्रथम नाटक के रूप में, रूपक के रूप में मालविकाग्निमित्रम माना जाता है। यह कालिदास की प्रथम कृति ऋतुसंहारम, प्रथम महाकाव्य कुमार संभवम, प्रथम नाटक मालविकाग्निमित्रम की परीक्षाओं में पूछा जाता है। कालिदास के आश्रयदाता विक्रमादित्य, जो कि विक्रमादित्य के नौ रत्नों में से एक थे, ये माने जाते हैं। कवि कुलगुरु जो उपाधि है, यह जयदेव द्वारा दिया गया उपाधि है। जयदेव ने कवि कुलगुरु कहा है। कालिदास के उपासक थे। उनकी पूजा के फलस्वरूप इनको विद्या की प्राप्ति हुई, ऐसा हम सब सुने हैं। कालिदास काली की पूजा के फलस्वरूप विद्या से युक्त हुए, विद्या इनको प्राप्त हुई। और अस्ति कश्चित वाग विशेषा, ये जो सूक्ति हमको मिलती है, यह कालिदास की पत्नी विद्योत्तमा के द्वारा कहा गया कथन है। इस वक्तव्य से कालिदास ने तीन ग्रंथ की, तीन काव्य की रचना की। अस्ति कश्चित वाग विशेषा। उपासक के रूप में ये शिव के उपासक माने जाते हैं। कालिदास के जो प्रमुख छंद हैं वह उपजाति और अनुष्टुप छंद हैं। इसका प्रयोग इनके साहित्यों में अधिकतर देखा जाता है। कालिदास के प्रमुख अलंकार उपमा अलंकार है। उपमा कालिदासस्य भारवे अर्थ गौरवम, ऐसी सूक्ति हम सब पढ़े भी हैं, जो उद्भट द्वारा कहा गया श्लोक है। उपमा कालिदासस्य। कालिदास की जो रीति है वह वैदर्भी रीति है और जो गुण मिलता है इनके साहित्य में वह प्रसाद गुण है, वैदर्भी रीत और प्रसाद गुण। कालिदास के प्रिय रस श्रृंगार रस हैं, जो साहित्यों में देखने को मिलता है। विशेषकर अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम जैसे साहित्य श्रृंगार रस से भरे पड़े हैं। और जो इनके प्रिय मित्र हैं वो लंका के राजा कुमारदास हैं। कालिदास की पत्नी विद्योत्तमा थी और उनके ससुर का नाम शारदानंद था। जाति गोत्र से ब्राह्मण थे। एक श्लोक काफी प्रसिद्ध है जो कि क्षेमेंद्र द्वारा उनके साहित्य सुवृत्त तिलक में मिलता है। सुसा कालिदासस्य मंदाक्रांता प्रबलगति, ये सूक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्षेमेंद्र द्वारा कहा गया है। इसके बाद हम रचनाओं की चर्चा करते हैं। कालिदास की कुल सात रचनाएं प्रसिद्ध हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसके विषय में जानकारी होनी चाहिए। सबसे पहली जो रचना है महाकाव्य के रूप में वह है कुमार संभवम। कुमार संभव सत्रह सर्ग में विभाजित है। सत्रह सर्ग में कुमार कार्तिकेय के जन्म की विशद चर्चा की गई है। कुमार संभव के जो नायक हैं वह शिव हैं और नायिका पार्वती है। उसके बाद इनकी दूसरी रचना वह है रघुवंशम महाकाव्य। रघुवंशम महाकाव्य में उन्नीस सर्ग हैं। उन्नीस सर्गों में कहीं कहीं उनतीस और किसी किसी साहित्य में इकतीस राजाओं का वर्णन मिलता है। इन इकतीस राजाओं में सर्वप्रथम जिस राजा की चर्चा हुई है वह मनु है और अंतिम राजा के रूप में अग्निमित्र की चर्चा हुई है। तीसरी रचना अभिज्ञान शाकुंतलम है, सबसे प्रमुख रचना हम कह सकते हैं और नाटक साहित्य का जो सबसे प्रमुख नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम माना जाता है। काव्यम नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला, ऐसी सूक्ति हम सब सुने हैं, जानते हैं। काव्यों में नाटक और नाटकों में अभिज्ञान शाकुंतलम यह सात अंकों में विभाजित है, जिसमें दुष्यंत नायक के रूप में और शकुंतला नायिका के रूप में इस नाटक में दिखाई देते हैं। इसके बाद अगली रचना है विक्रमोर्वशीयम, जिसमें पाँच अंक हैं और कुल एक सौ पैंसठ श्लोक इसमें मिलते हैं। इसमें नायक के रूप में पुरूरवा और नायिका के रूप में उर्वशी इस नाटक में है। अगला जो नाटक है वह है मालविकाग्निमित्रम। कालिदास की इस रचना में, इस नाटक में कुल पाँच अंक हैं और छियानवे श्लोक हैं। इसके नायक अग्निमित्र हैं और इसकी नायिका मालविका है। इसके बाद इनकी जो छठवीं रचना है, प्रसिद्ध रचना है, वह है मेघदूतम। मेघदूतम दो भागों में विभक्त है, पूर्व मेघ और उत्तर मेघ। इसमें यक्ष हेममाली जिसका नाम है, वह इस मेघदूतम गीत काव्य, खंड काव्य के रूप में जाना जाता है। उसके यक्ष नायक है और यक्षिणी जिसका नाम विशालाक्षी है, यह नायिका है। इसमें कालिदास ने मेघ को दूत के रूप में प्रयुक्त किया है। गीत काव्य के रूप में, खंड काव्य के रूप में हम मेघदूतम को जानते हैं, जिसमें उज्जैनी के विषय में विशेष रूप से चर्चा की गई है और इसी से विद्वान ये अंदाज़ा लगाते हैं कि उज्जैनी ही कालिदास की जन्म स्थली है। इसके बाद अगली रचना है ऋतु संहारम। ऋतु संहारम कालिदास की प्रसिद्ध रचना है, जो छह सर्गों में विभाजित है। इसमें किसी किसी साहित्य में 144 श्लोक और कुछ विद्वानों के द्वारा एक सौ सत्तानवे श्लोक बताया जाता है। इसमें छह ऋतुओं की चर्चा की गई है। छह ऋतुएँ छह सर्गों में विभक्त है। इस प्रकार से कुल जो प्रसिद्ध रचनाएँ हैं कालिदास की, वह सात पाई जाती हैं। साथियों, कालिदास के विषय में हम सब आज जाने, उनसे परिचय प्राप्त, उनका परिचय प्राप्त किए। अगले वीडियो में हम एक नए संस्कृत साहित्य के जो साहित्यकार हैं उनको लेकर आएंगे, उनकी चर्चा करेंगे। वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।